नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष द्विवेदी, आप सभी लोग KUSHAGRA IAS चैनल पर हैं। देखिए, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन है राजीव कुमार जी, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि जो 2024 को लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और उससे दो दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था ELECTORAL BOND को लेके कि ELECTORAL BOND जो है वो UNCONSTITUTIONAL है, असंवैधानिक है। तो चुनाव आयोग में जो राजीव कुमार जी ने, जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, चीफ इलेक्शन ऑफिसर हैं, तो उन्होंने ये कहा है कि इसका पालन 2024 के लोकसभा चुनाव में किया जाएगा। ELECTORAL BOND कोई भी अब पार्टी यदि लेती है तो वो चूँकि UNCONSTITUTIONAL है तो उसको क्या अवैध घोषित करेंगे और साथ में उसकी जाँच भी होगी। पहले ELECTORAL BOND legalise था। ELECTORAL BOND क्या है? ELECTORAL BOND देखिए क्या है, आप थोड़ा समझिए इसको, क्यों सुप्रीम कोर्ट ने UNCONSTITUTIONAL बताया है। देखिए, ELECTORAL BOND जो है, पहले उसको क्या करते थे व्यापारियों ने, क्या किया, जो सत्ताधारी दल था उसको मैक्सिमम मिल रहे थे, बीजेपी को सबसे ज़्यादा मिले, सबसे ज़्यादा आप समझ लीजिए। तो सत्ताधारी दल को बिजनेसमैन दे देते हैं, फिर वो ELECTORAL BOND को, ELECTORAL BOND को वो क्या करते हैं, एसबीआई के थ्रू क्या करा लेते हैं, वो कैश करवा लेते हैं। तो ELECTORAL BOND legalise खरीद लिए, फिर पार्टी फंड में दे दिए और उसके बाद उनका मनी कैश हो गया, तो पूरा पैसा वाइट हो गया। लेकिन प्रश्न ये है कि जब वो खरीदा गया तो उस पैसे की जांच व्यापारियों से नहीं हुई और पार्टी ने कह दिया साहब हमको तो ELECTORAL BOND चंदे में मिला है तो हम ये दे रहे हैं, हमको इसके एवज में पैसा दे दिया जाए, तो वो नंबर एक का पैसा उनका लीगलाइज हो गया। जबकि टेक्निकली ये है कि वो पैसा भी ईडी के रडार में आना चाहिए कि कहाँ से, क्यों आपको लोग इतना ELECTORAL BOND दे रहे हैं, बाकी लोगों को क्यों नहीं दे रहे, एक ही पार्टी को क्यों ELECTORAL BOND मिल रहा है। तो उसको उन्होंने असंवैधानिक कहा है। हालांकि, अ, ये चंदा का प्रचलन, अ, चुनाव राजनीति में शुरू से रहा है। जैसे पहले भी व्यापारी वगैरह जो है, उम, पार्टियों को या प्रत्याशियों को, अ, चुनाव में पैसा खर्च करते थे तो उसके एवज में वो, अ, सड़क बनाने का ठेका ले लेते थे, पुल बनाने का ठेका, बांध बनाने का ठेका या कुछ सरकार से फेवर लेते थे। तो अब इसको तो सुप्रीम कोर्ट UNCONSTITUTIONAL नहीं कह सकता है क्योंकि उसके पास सोर्स नहीं होते थे, क्योंकि वो ब्लैक पैसा उसको पीछे से दिया जाता था और वो उसका उसको फेवर करता था। लेकिन चूंकि ELECTORAL BOND तो उसकी पकड़ में आ गया ना कि क्यों एक पार्टी के पास ही जा रहा है जो सत्ता में पार्टी है, तो इसीलिए उसको UNCONSTITUTIONAL कहा है। क्योंकि आप जानते हैं कि राजनीतिक पार्टियों का चंदा आरटीआई के अधीन नहीं आता है, जिसको लेके मांग चलती रहती है कि हर व्यक्ति का जो पैसा है आधार कार्ड से लिंक है, बैंक से, उस पर जांच होती है, तो राजनीतिक पार्टी को जो चंदा मिलता है वो भी आरटीआई के अधीन आना चाहिए। तो ये एक डिबेट का विषय है, उस पर चलता रहता है। लेकिन फिलहाल, फिलहाल मेन बात यह है कि ELECTORAL BOND को UNCONSTITUTIONAL सुप्रीम कोर्ट ने कहा और, और चुनाव आयोग ने यह भी कहा कि इसका पालन हम लोकसभा 2024 चुनाव से ही करेंगे। धन्यवाद।